Green Park इलाके में आम आदमी पार्टी के विधायक Somnath Bharti द्वारा बनवाया जा रहा है फुट ओवर ब्रिज। तस्वीरें आप देख रहे हैं आई I T gate से एम्स जाने वाले रास्ते पर, जहां पर फुट ओवर ब्रिज बनवाया जा रहा है। आपको बता दें कि इस फुट ओवर ब्रिज का काम जनवरी दो हज़ार बीस में शुरू हो गया था, लेकिन लॉकडाउन के चलते चार महीने ये काम बंद रहा, जिसकी वजह से काम रुक गया। लेकिन अब फिर से इस काम की शुरुआत कर दी गई है और जल्द ही यह बनकर तैयार भी हो जाएगा। आपको बता दें कि यहाँ पर फुट ओवर ब्रिज नहीं था, जिसकी वजह से लोगों को पैदल रोड पार करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती थी और दुर्घटना की स्थिति भी लगातार बनी रहती थी। लेकिन अब यह फुट ओवर ब्रिज जल्द ही बनके तैयार हो जाएगा, जिससे राहगीरों को काफ़ी ज़्यादा सहूलियत होगी और दुर्घटना की स्थिति का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। आपको बता दें कि चार महीने से इसका काम रुका हुआ था, लेकिन लॉकडाउन के बाद से इसका काम शुरू कर दिया गया है और यह आम आदमी पार्टी के विधायक Somnath Bharti द्वारा foot over bridge green park इलाके में बनवाया जा रहा है। देखिए, यहाँ पर रोड पार करने पर लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि रोड पार करने के समय यहाँ पर रेड लाइट नहीं है और साथ ही साथ लोगों को निकलने में इसलिए भी दिक्कत होती है कि दुर्घटना की स्थिति का उनको सामना ना करना पड़ेगी। लेकिन ये जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। अब दीजिए अपना ये फुट ओवर ब्रिज बन रहा है, यहाँ पर किसके द्वारा बन रहा है और कब काम शुरू हुआ था?
सलीम अहमद। ये जनवरी दो हज़ार बीस में स्टार्ट हुआ था, दिल्ली सरकार द्वारा बनाया जा रहा है।
तो क्या काम बीच में रुका था, इतना देरी हो गया
लॉकडाउन की वजह से चार महीने काम रुक गया था,
तो दोबारा शुरू किया गया इसको?
दोबारा शुरू किया गया है।
तो यहाँ से जो लोग पैदल निकलते हैं कितनी दिक्कत होती है उनको?
ये बहुत दिक्कत होती लोगों को यहाँ पे, ये सब आगे देख रहे हो, इधर आने जाने में दिक्कत होती है। ये बन जाएगा तो लोगों को बहुत आराम मिलेगा, इससे फ़ायदा होगा लोगों को तो बहुत।
तो अब लोग रोड पार करते हैं पैदल, तो क्या लगता है कि दुर्घटना भी हो सकती है, ऐसे चांसेस रहते हैं?
दुर्घटना तो होती है, अभी मोटरसाइकिल के एक्सीडेंट हो जाए, कोई कार से टकरा जाता है, दुर्घटना तो होती है। इसके चलने से, इसके बनने के बाद दुर्घटना बंद हो जाएगी।
अपना अभी आप रोड पार कर रहे थे, ट्रैफिक आ रहा था, कितनी दिक्कत हो रही थी?
मेरा नाम मधु प्रसाद रॉय। हाँ, दिक्कत तो हो रहा था, मुझे थोड़ा जल्दी जाना था और गाड़ी रोक ही नहीं रहा।
तो अब ये फुट ओवर ब्रिज बन जाएगा तो क्या इससे सहूलियत होगी?
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, बहुत आसानी हो।